हेलो फ्रेंड्स, आज हम बना रहे हैं aloo tikki chaat और मैं आपको बता रहा हूँ उसकी पहले सबसे पहले स्टफिंग, जिसके लिए मैंने चना दाल पचास ग्राम ली है और इसको मैंने कुकर में दो विसल दिलवा दी थी और अभी ये बिल्कुल ठंडी हो चुकी है। ठीक है, और इसमें हम थोड़ा सा पनीर ऐड करेंगे, हाथ से मैश किया हुआ। ये हमने पनीर मैश कर दिया। अब हम इसमें थोड़े से मसाले ऐड करेंगे, जैसे थोड़ा सा जीरा वन फोर्थ स्पून, थोड़ी हल्दी वन टेबल स्पून, थोड़ी सी लाल मिर्च, थोड़ी सी काली मिर्च और आधा चम्मच करीब इसमें हम डालेंगे chaat मसाला और इसको अच्छे से हम मिक्स करेंगे। तो ये हमारी स्टफिंग रेडी हो गई है। अब हम इसके बाद आलू का मटेरियल जो है वो तैयार करेंगे, डो तैयार करेंगे आलू का। ठीक है, ओके। अब मैं आलू ले रहा हूँ पहले से, जो कि मैंने बॉयल करके रखे हुए हैं। पाँच छह आलू मैंने ले लिए, ठीक है। और इसमें मैं थोड़ा सा डाल रहा हूँ finely chopped coriander and mint और इसके बाद मैं इसमें डाल रहा हूँ थोड़े से ब्रेड क्रम्स, जिसके साथ इसमें टिक्की में जो है कुरकुरापन आएगा बढ़िया। और थोड़ा मैं इसमें कॉर्नफ्लावर ऐड कर रहा हूँ, एक दो टेबल स्पून मैं इसमें कॉर्नफ्लावर भी ऐड कर रहा हूँ साथ में।
अप्रोक्सीमेटली ये मैंने ढाई ढाई स्पून टेबल स्पून जो है वो कॉर्नफ्लावर मैंने डाल दिया। अब हम इसको अच्छे से मैश करेंगे। और आलू जो है बिल्कुल ठंडा होना चाहिए। अगर आप गर्म आलू से टिक्की बनाएंगे डो तैयार करके तो वो बिल्कुल भी नहीं बन पाएगी वो। अब ये मेरा जो है टिक्की के लिए डो बिल्कुल तैयार है, हाथों पे चिपक नहीं रहा है। इसमें मैंने दो टेबलस्पून जो है कॉर्नफ्लावर और मिलाया और मैंने थोड़ा ब्रेड क्रम्स और ऐड किए थे। अब हमने जो ये डो तैयार किया था उससे हम इतनी बड़ी एक बॉल बना के आलू की और इसको थोड़ा हम प्रेस करेंगे इस तरह से। अगर आपको लगे थोड़ा सा हाथ पे चिपक रहा है तो आप ऑयल या थोड़ा सा कॉर्नफ्लावर यूज कर सकते हैं। और थोड़ा सा इसको अंदर से हम ऐसे इस तरह से दबा देंगे और इसके अंदर हम स्टफिंग करेंगे दाल की। और इसको जैसे आप थोड़ा सा दबा के वो आलू का पराठा बंद करते हैं या कोई भी स्टफ पराठा बंद करते हैं, उस तरह से बस इसको बंद करके आपको एक फिर से वापस बॉल की तरह इसको बना देना। और इसके बाद फिर इसे थोड़ा सा प्रेस कर दें और इस तरह से आप बाकी टिक्कियां भी तैयार कर लें। अब इस तरह से हमारी ये छह टिक्कियां जो है तैयार हो गई हैं। अब इसके बाद हम इसको शैलो फ्राई करेंगे।